Hi guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in my channel Online Classes by Nidhi Bhatnagar. So आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम करने वाले हैं my big book of social studies जो कि class 5 की एसएसटी की बुक है और रत्ना सागर का है एडिशन। chapter number 19 लेंगे द United Nations और हम करेंगे इनके Notes, यानी कि इस जो वीडियो है इसमें मैं आप लोगों को सारे क्वेश्चन आंसर्स देने वाली हूँ और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर के सारे फिलअप्स देने वाली हूँ। बिफोर आई स्टार्ट आप लोगों को बता देती हूँ, दोनों वीडियोस आपको ज़रूर देखनी है, तभी आपका चैप्टर कवर हो पाएगा, क्योंकि जो चीज़ मैंने क्वेश्चन आंसर्स में डाली है वो मैंने फिलअप्स में नहीं डाली है, जो फिलअप्स में है वो क्वेश्चन आंसर्स में नहीं है, रिपीटेड कंटेंट नहीं है और इसीलिए आपको दोनों ही वीडियो ज़रूर देखनी है। अगर आपने ये दो वीडियो देख ली देन गारंटीड आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, इतना पक्का है, क्योंकि हर चीज़ इसी वीडियो में है। ठीक है, इस वीडियो में प्लस नेक्स्ट वाली वीडियो में चैप्टर्स मैंने सारी बुक के सारे चैप्टर ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि वाला चैप्टर नहीं मिल रहा है या वो वाला, प्लीज़ आप वीडियोस में जाइए, अपलोड्स में जाइए, आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे, क्योंकि बुक ऑलरेडी काफ़ी दिनों पहले ही फिनिश हो चुकी है हमारी। तो चलिए जी, विदाउट डिले अपने क्वेश्चन आंसर्स को शुरू करते हैं। What is the full form of UN? सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है कि भाई यूएन की जो हम जिस पे चैप्टर है तो United Nations, तो यूएन का फुल फॉर्म क्या है, क्या है ये यूएन? तो United Nations, ठीक है, United Nations, ये है हमारा यूएन का फुल फॉर्म। नेक्स्ट आ जाइए भाई, what is the main function of United Nations? तो सबसे ज़्यादा मेन इसका काम क्या है United Nations का, करती क्या है ये? द United Nations यानी कि UN is an organisation that helps maintain peace in the world. So जो हमारी United Nations है ना, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो हेल्प करती है, मदद करती है मेंटेन रखने में शांति को यानी पीस को पूरे संसार में। तो पूरे संसार में शांति को मेंटेन करने का काम इनका ही है। देखो हुआ क्या था, जब पहला वर्ल्ड वॉर हुआ था तब एक ग्रुप बनाया गया था, ठीक है, लीग ऑफ नेशंस करके। लेकिन क्या हुआ कि पहला वर्ल्ड वॉर के बाद वो जो ग्रुप था वो अपना काम इतना अच्छा तरीके से नहीं कर पाया, क्योंकि दूसरा वर्ल्ड वॉर तो हो गया, उसका काम भी यही था भाई दुनिया में पीस वगैरह रखना, शांति रखना, है ना। लेकिन जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर कुछ ही सालों में हो गया तब समझ में आया कि भाई लीग ऑफ नेशंस से हमारा काम नहीं चलेगा। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद फिर एक दूसरी संस्था बनाई गई, एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन बनी, दैट इज़ United Nations. इसका काम ये था कि ये पूरे अलग अलग जितने भी देश हैं धरती पर, ठीक है, ये आपस में ना लड़ें, सब लोग शांति से रहें। अगर इनके बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट हो भी जाता है, कोई झगड़ा हो भी जाता है किसी मुद्दे को, तो ये लोग शांति से उन झगड़ों को इन लोगों को बैठा के समझा के निपटा सकें, यानी कि झगड़े को आगे ना बढ़ने दिया जाए, नेक्स्ट स्टेप पे कोई विश्व युद्ध अगला ना हो। और ये काफ़ी सफल भी रहा, बिकॉज इस सेकेंड विश्व युद्ध के बाद अभी तक कोई और विश्व युद्ध नहीं हुआ है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who used the name United Nations first. तो किसने यूज़ किया था United Nations का, ये जो नाम है ये किसने सबसे पहले यूज़ किया है? The name United Nations was first use by Franklin D Roosevelt. ठीक है, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के द्वारा ये यूज़ किया गया था। द देन माने उस समय के जो प्रेसिडेंट थे of the United Nation, United States of America, जो उस समय के प्रेसिडेंट थे, तो उन्होंने इसको नाम दिया होगा, माने उन्होंने ये वर्ड यूज़ किया होगा सबसे पहले। क्या कौन थे फिर से समझ लो, the name United Nations was first used by the Franklin D Roosevelt, the then president of the United States of America. समझ गए आप लोग? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अच्छा हाँ, एक और चीज़, मैं घर पे क्लासेस स्टार्ट कर चुकी हूँ, ट्यूशन कोचिंग मतलब मेरा ऑलरेडी ऑन हो चुका है वापस से कोविड के बाद। बाद क्या बोलूँ, कोविड तो अभी भी चल रहा है, बट क्लासेस स्टार्ट कर दिया मैंने घर पे लेनी। अगर आप लोगों में से कोई भी पर्सनल क्लासेस घर पे मुझसे लेना चाहता है तो कांटेक्ट कर सकता है। नंबर है eight five eight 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 two one five two nine. मैं रहती हूँ ग्रेटर नोएडा वेस्ट गौर सिटी वन में। ठीक है, तो जो आसपास की सोसाइटी के हैं अगर आप लोग कॉन्टैक्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्हाट वाज क्रिएटेड, ये बाय दो बार लिख दिया है, ठीक है, इसको एक बार आप काट देना, पॉज करके चाहो तो क्वेश्चन आंसर्स लिख लो। What was created by the charter which was signed by 51 countries in 1945। देखो क्या क्रिएट किया गया था चार्टर के द्वारा, जो कि साइन किया गया था 51 कंट्रीज के द्वारा 1945 में। The charter created a new international organisation. अभी मैं बताऊंगी चार्टर भी क्या होता है। Charter created a new और international organisation, the United Nations organisation. तो चार्टर के द्वारा क्रिएट किया गया था एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जिसे क्या बोलते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि यूएनओ। अब ये चार्टर क्या होता है, देखो जब युद्ध हुआ तो बहुत सारे अलग-अलग देशों के द्वारा एक समझ लो कागज़ साइन हुआ, ठीक है, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ, उसी कॉन्ट्रैक्ट को हम चार्टर बोलते हैं कि भाई क्या क्या कर हमें हम नहीं कर सकते, क्या क्या हमें अलाउड नहीं है एक्चुअली, ठीक है। तो उस तरीके की चीज़ें उसके अंदर लिखी होंगी, बहुत सारा जो है इस तरीके का मटेरियल होगा जिससे कि भाई शांति को वो लोग वो लोग भी जो है एक तरीके से सपोर्ट करते हैं और वो लोग फिर साइन करते हैं कि हाँ भी हम भी युद्ध नहीं करेंगे, या दूसरे ने कहा भी हम भी नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से सपोर्ट करने के लिए इस चीज़ को कि भाई युद्ध आगे ना हो, लोगों ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया जिसे हम चार्टर कह सकते हैं, ठीक है। तो चार्टर के द्वारा क्या बना भाई, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बन गई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What are the head sorry where are the headquarter of the UN. अब यूएन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? The headquarters of the UN are in New York. तो कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। जिसके हेडक्वार्टर्स हैं वो कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। फिर बता रही हूँ, फिलअप्स ज़रूर करना वरना आधी चीज़ें रह जाएंगी, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें फिलअप्स में डाली हैं और कुछ चीज़ें क्वेश्चन आंसर्स में हैं।
Who is the chief administrative officer of the UN? UN का चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर कौन हो कहलाता है? वो होता है सेक्रेटरी जनरल, ठीक है, पोस्ट है ये सेक्रेटरी जनरल। तो चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर सबसे बड़ा एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन करने वाला, कामकाज को संभालने वाला ऑफिस के सबसे बड़ा ऑफिसर कौन है यूएन में, तो वो कहलाता है सेक्रेटरी जनरल, ये उसकी पोस्ट है। समझ में आया? Write the objective of the UN. अब यूएन क्यों बना, क्या ऑब्जेक्टिव थे, माने उन वो पर्पस क्या थे उनके बनाने के, ठीक है। तो objective of the UN are, पहला to promote peace in the world, दुनिया में शांति कायम करना। दूसरी बात क्या थी, to promote cooperation among nation, कि भाई नेशंस जितने भी हैं वो लोग एक दूसरे को कॉपरेट करें, एक दूसरे की मदद करें। लेट सपोज एक देश में कोई प्रॉब्लम आ गई तो दूसरा देश उसको हेल्प करने के लिए आगे आए, ठीक है। To improve the social and economic condition of the people, लोगों की सामाजिक और आर्थिक स्थिति को इम्प्रूव करने के लिए, उनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति को सही करने के लिए, बेहतर करने के लिए ये बनाया गया था। To protect human rights, human rights को प्रोटेक्ट करने के लिए भी बना था। ह्यूमन राइट्स का मतलब कैसे हो गया भाई, जैसे कि भाई अगर अब मानव के अधिकारों का कोई हनन कर रहा है, कोई उसको स्वतंत्र नहीं रहने दे रहा, कोई उसको बांध के रख रहा है, कोई किसी को मार रहा है या कोई कुछ भी गलत कर रहा है, तो ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए वर्ल्ड वाइड उस लेवल पर ये जो है यूएन बनाया गया। Next is who can become member of UN. अब कैसी कंट्री, या हु कैन की जगह आप विच कंट्री कैन भी लगा सकते हो, ठीक है। Become the member of UN, तो कौन लोग हैं जो भाई बन सकते हैं, तो कोई भी देश, एनी कंट्री, ठीक है, that is committed to peace and accepts the goal of the UN charter can become the its member. देखो कोई भी कंट्री जो ये कमिट कर ले कि हाँ भाई ठीक है हमें भी शांति चाहिए और एक्सेप्ट कर ले इसके गोल, गोल माने इसका एम, इसका लक्ष्य क्या है भाई, इसे बनाने का लक्ष्य यही है दुनिया में शांति रहे। तो जो भी देश ये कहते हैं कि हाँ भाई हमें भी शांति चाहिए, हम भी आपको सपोर्ट करेंगे, हम भी हेल्प करेंगे आगे आके, हम भी आपकी बातों को मानेंगे, ठीक है, बातों को मानेंगे, ध्यान रखना ये बात भी कि उनको भी युद्ध नहीं करना फिर। सो वो लोग जो हैं वो इसके मेंबर बन सकते हैं। Which is the main organ of the UN. UN का मेन ऑर्गन क्या है? देखो ऑर्गन क्या होता है, जैसे आपके शरीर में अलग-अलग अंग होते हैं, अलग-अलग काम करते हैं, ऐसे ही यूएन के भी समझ लो अलग-अलग टाइप के ऑफिसेज हो गए या अलग-अलग टाइप के डिपार्टमेंट कह लो, ठीक है, अलग-अलग टाइप के ग्रुप ऑफ पीपल कह लो, तो वो लोग जो होते हैं वो ऑर्गन कहलाते हैं। समझ में आया? तो general assembly is the main organ of the UN. तो हमारी जैसे बॉडी का पूरा मेन ऑर्गन कौन सा है? हमारा माइंड है, ठीक है, हमारा माइंड सही है तो हमारे बाकी बॉडी पार्ट्स चलते रहेंगे, लेकिन अगर हमारा माइंड खराब होगा तो हमारा सारा बॉडी पार्ट ही गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही जो मेन ऑर्गन है यूएन का वो है the general assembly. How many votes does each member state has in general assembly? देखो अलग-अलग देश होते हैं, उनके मेंबर्स वहाँ जाते हैं, तो हर एक को कोई भी बात अगर लेट सपोज कोई वहाँ पर <clears throat> ऐसा हुआ कि भाई किसी ने कोई आइडिया दिया, ठीक है, ऐसे बहुत साधारण भाषा में बता रही हूँ, किसी ने कोई आइडिया दिया कि भाई सारे देशों को ना ये करना चाहिए तो इससे और ज़्यादा इम्प्रूव होगा, तो अब लोगों की सहमति ली जाएगी कि भी आपको भी लग रहा है, आपको भी लग रहा है, आपको भी लग रहा है, चार बोलेंगे नहीं लग रहा है, तीन बोलेंगे लग रहा है, इस तरीके से वोटिंग होगी। अब अगर ज़्यादा लोगों को लगेगा, ठीक है, मेजॉरिटी लोगों को लगेगा कि हाँ भाई इस देश की बात सही है या जो इसका मेंबर बोल रहा है ये सही है, ऐसे करने से चीज़ें इंप्रूव होंगी, तो वो बात फिर मान ली जाएगी। तो हर एक का वोट कितना हुआ, एक एक, ठीक है, हर एक समझ लो एक एक वोट जो है वो बंदा दे सकता है, ठीक है। How many votes does each member state, her member state का एक वोट होता है। नेक्स्ट आ जाओ भाई, in which month the members of the general assembly meet. जो लोग होते हैं जनरल असेंबली के, जो उसके मेंबर्स होते हैं, ठीक है, जो भी देश उसके मेंबर्स होते हैं, वो कौन से महीने में मिलते हैं? And the answer is they meet every year in September. मैं एक एक करके आप सारे चैप्टर्स लगातार आपके डाल दूंगी, ठीक है। चैनल पर बने रहना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Which is the purpose, sorry, what is the purpose of their meeting. अब ये लोग मिलते क्यों हैं, ठीक है, साल में एक बार मिलते हैं, सितंबर में मिलते हैं, लेकिन क्यों मिलते हैं? They meet to discuss and debate issues on peace and security. वो लोग मिलते हैं डिस्कस करने के लिए और डिबेट करने के लिए। डिबेट क्या होती है भाई, जैसे एक दूसरे से वार्तालाप करना, एक दूसरे से क्या है ना भाई, कोई कुछ बताएगा अपना देश के बारे में, कोई कुछ बताएगा, लोग अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे, एक दूसरे से बहस भी होगी कि भी नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वो बोलेगा नहीं ऐसा कर सकते हैं, लेकिन पीसफुल तरीके से। तो इसलिए ये लोग मिलते हैं। What is the responsibility of the security council. अब जो सिक्योरिटी काउंसिल होता है, ये भी एक पोस्ट होगी एक तरीके से, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, ठीक है। Security council is responsible for maintaining international peace and security. तो ये जो ऑर्गन है सिक्योरिटी काउंसिल वाला, सेकेंड नंबर पे जो हमारा ऑर्गन है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है शांति बनाए के रखने के लिए पूरे इंटरनेशनल लेवल पर, पूरी दुनिया में, ठीक है। और प्लस सिक्योरिटी, भाई एक देश दूसरे देश पर हमला ना करे, सिक्योर रहे सबके बॉर्डर्स। नेक्स्ट आ जाओ, how many permanent members are there in security council. कितने परमानेंट मेंबर्स होते हैं सिक्योरिटी काउंसिल में? तो होते हैं पांच मेंबर्स जो कि परमानेंट होते हैं सिक्योरिटी काउंसिल में। नेक्स्ट आ जाओ भी, write the names of the permanent members of the security council. अब आपको उन देशों के नाम बताने हैं जो कि भी परमानेंट मेंबर हैं इसके सिक्योरिटी काउंसिल के। तो चाइना हो गया, फ्रांस हो गया, रशिया हो गया, यूनाइटेड द यूनाइटेड किंगडम हो गया एंड यूएसए हो गया, are the permanent members of the security council. अब सिक्योरिटी काउंसिल में भी कुछ परमानेंट होते हैं और कुछ जो होते हैं वो हर दो दो साल बाद देश चेंज होते जाते हैं, ठीक है ना। तो आपको परमानेंट वाले बताने थे यहाँ पर। मैं कोशिश करूँगी फिलअप भी इसी वीडियो में कवर कर दूँ, तो पूरा चैप्टर के Notes एक ही वीडियो में आ जाएंगे। नेक्स्ट है in security council for how many years non permanent members are elected. तो भाई सिक्योरिटी काउंसिल में ना कितने जो मेंबर्स होते हैं वो परमानेंट नहीं होते, कितने जो मेंबर्स हैं वो परमानेंटली इलेक्टेड नहीं होते, माने दो साल के लिए होते हैं, ठीक है, for a period of two years के लिए वो होते हैं, ठीक है। In security council for how many years non permanent members are elected, कितने साल के लिए होते हैं नॉन परमानेंट मेंबर्स? दो साल के लिए। और जो परमानेंट है वो तो परमानेंट है ही। कौन कौन से परमानेंट पढ़े हमने, वापस पढ़ो, China, France, Russia, the United States Kingdom, sorry United Kingdom and USA, ठीक है।
ये परमानेंट थे। Which is the third organ of the UN. अब तीसरा ऑर्गन हमारा कौन सा है? Economic and social council. पहला ऑर्गन कौन सा था हमारा? जनरल असेंबली। दूसरा सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा economic and social council. Chapter पढ़ाने वाली वीडियो ज़रूर देखना, बहुत काम आएगी आप लोगों के। Why was the trusteeship council was establish. अब एक चौथा ऑर्गन जो था हमारा ट्रस्टीशिप काउंसिल वाला, वो क्यों इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है, उसकी क्या ज़रूरत थी? The trusteeship council was establish to supervise the administration, कि भाई कामकाज सही चल रहा है नहीं चल रहा है, ऑफ द ट्रस्ट टेरिटरीज। जो ट्रस्ट टेरिटरीज हैं उनका काम चेक करने के लिए, सुपरवाइज करने के लिए वर्ल्ड में जो है वो ट्रस्टीशिप काउंसिल बना, जो कि अब नहीं है, ठीक है, एग्जिस्टेंस नहीं करता। एक्चुअली क्या था, the trusteeship council was establish to supervise the administration of the trust territories of the world which were not independent then. लेकिन अब तो सभी डिपेंड वही इंडिपेंडेंट हैं, ठीक है ना। So now all of them become independent, तो ट्रस्टीशिप काउंसिल जो है वो फंक्शनल नहीं है अब। Who cares out, sorry, who carries out the day to day work of the UN. अब कौन है जो डे टू डे वर्क देखता है भाई, कैरी करता है, एक तरीके से चलाता है, तो कौन है? The secretariat. ये हमारा आ गया नेक्स्ट ऑर्गन, ठीक है। द सेक्रेटरिएट जो होते हैं carries out the day to day work of the UN, ठीक है। तो ये करते हैं डे टू डे वर्क को। नेक्स्ट आ जाओ, write the works of the secretariat, secretariat, ठीक है। अब आपको बताने हैं सेक्रेटरिएट के भी काम क्या क्या होते हैं इस ऑर्गन के। The secretarial carries, sorry the secretariat होना चाहिए था, सेक्रेटरिएट ये टी है, इसमें यहाँ लाइन लगा लेना। Secretariat carries out the day to day works of the UN. तो रोज़मर्रा के काम करते हैं ये, रोज़मर्रा जो भी भाई यूएन एक ऑफ एक ऑफिस समझ लो आप, छोटे बच्चे ऑफिस समझ लो, उस ऑफिस में रोज़ रोज़ भी तो काम होते होंगे ना, तो ये वहाँ पे काम करते हैं। It also looks after the policies and programmes laid down by the other organs of the UN. अब यूएन के जो अदर अदर ऑर्गन्स हैं वो अपने अपने प्रोग्राम्स बनाते हैं, अपने अपने कि भी हमें ये करना है, ऐसे करना है, ये इस तरीके से होगा। कोई भी काम है, लेट सपोज कोई एजेंसी है, मान लो डब्ल्यू एच ओ ही है, ठीक है, तो एजेंसी को अपना पूरा प्लानिंग करनी है, काम करना है, तो सब लोग अपने अपने काम सही ढंग से कर रहे हो नहीं कर रहे हो, पॉलिसीज प्रोग्राम सब सही चल रहे हैं सारे ऑर्गन्स के, तो वो सब कुछ इन लोग देखते हैं, ठीक है। Who is the head of the secretariat. अब सेक्रेटरिएट का हेड कौन सा होता है? The secretary general is the head of the secretariat. Important है, ध्यान रखना इस चीज़ का। Which is the sixth organ of the UN. अब सिक्स्थ ऑर्गन कौन सा है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसे हम बोलते हैं ना, शॉर्ट फॉर्म क्या है? आई सी जे। फुल फॉर्म लिखने के लिए आ सकती है, याद कर लेना अच्छे से। Write the main function of I C J. अब ये आई सी जे, इसका काम क्या है main? It settles dispute between countries. देखो ये एक तरीके से जजमेंट करने वाली है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है ये, है ना।
तो अगर दो देशों के बीच में या दो से ज़्यादा देशों के बीच में डिस्प्यूट्स हो जाएँ, झगड़े हो जाएँ, तो ये जो है एक तरीके से जज का काम करेगी, एडवाइस देगी उसके मेंबर्स को स्टेट के जो भी मैटर्स होंगे ऑफ इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये सेटल करती है डिस्प्यूट्स को बिटवीन कंट्रीज एंड एडवाइस करती है मेंबर्स स्टेट को on matters of international law, ठीक है। What are the, sorry, where are the headquarters of ICJ? अब इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? आईसीजे जो हमारा सिक्स ऑर्गन है, इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं? मेन ऑफिस समझ लो। The headquarters of ICJ are at the Hague in Netherland. जगह अच्छे से याद कर लेना, पूछा जा सकता है। Next is write the official languages of the UN. अगर चैप्टर आ रहा है तो क्वेश्चन आ रहा है, समझ लो, इतना इंपॉर्टेंट है ये। ऑफिशियल लैंग्वेज, ऑफिस के कामकाज की भाषा क्या है वहाँ पर? इंग्लिश है, अरेबिक है, फ्रेंच है, चाइनीज़ है, रशिया है और स्पेनिश है। ये लैंग्वेजेस में वहाँ ऑफिस के कामकाज होते हैं। English, Arabic, French, Chinese, Russia and Spanish. Next question देखो, write the full form of U N E S C O. U N E S C O, the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. The United Nation Educational, sorry, Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Write the main function of UNESCO. The United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, जिसको हम यूनेस्को बोलते हैं, फोकस करता है on improving education world wide. पूरी दुनिया में एजुकेशन पे फोकस करता है कि इम्प्रूव करें सभी लोग, सब जगह की एजुकेशन इम्प्रूव हो। इट ऑल्सो प्रोटेक्ट्स, ये रक्षा भी करता है हिस्टोरिकल एंड कल्चरल साइट्स की, ठीक है, ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो पूरे वर्ल्ड में। Write the full form of UNICEF, U N I C E F. इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? या United Nations Children's Fund, the United Nations Children's Fund. Write the functions of UNICEF. इसके फंक्शंस क्या होते हैं? It works for children's right, ये बच्चों के अधिकारों पे काम करता है, उनके डेवलपमेंट पे, देयर डेवलपमेंट पे काम करता है, उनकी प्रोटेक्शन, उनकी रक्षा के लिए काम करता है, उनकी सर्वाइवल, कि भाई वो सर्वाइव कर पाए, अच्छे से लाइफ जी पाएँ, उस पर काम करता है। तो यूनिसेफ के काम समझ में आ गए, बच्चों के लिए एक तरीके से बेस बेस्ड है ये, ठीक है। It works for the children's rights, their development, protection and survival. Write the full form of W H O. W H O की फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और आजकल तो रोज़ न्यूज़ में डब्ल्यू एच ओ आता है। अब फंक्शन क्या होता है डब्ल्यू एच ओ के? It promotes the general health of the people of the world. तो W H O world health organization है, तो प्रमोट किसे करेगा? जनरल हेल्थ को लोगों की, ठीक है। Write the full form of F A O, the Food and Agriculture Organization, the Food and Agriculture Organization. Write the function of F A O. अब एफ ए ओ क्या काम करता है? It works towards removing hunger, कि भाई कोई भूखा ना रहे, उसकी तरफ ये काम करते हैं, मतलब एक तरीके से सबको फूड प्रोवाइड हो। From the word its Latin motto क्या है उसका? फ्लैट पिंस, और उसका मतलब क्या है? लेट देयर बी ब्रेड, यानी कि सभी के लिए रोटी हो, यानी सभी लोग को खाना मिले, कोई भूखा ना मरे।
Write the full form of I L O. I L O की फुल फॉर्म क्या है? International labour organisation. International labour organisation, ठीक है। Write the works of I L O. अब I L O का काम क्या होता है? It works towards promoting opportunities, जो हेल्प करती हैं पीपल को टू फाइंड वर्क, बट ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ लोगों को प्रोवाइड करती हैं जिससे उन्हें काम धंधा मिले, भाई रोज़गार मिले। It also takes care of rights of the people at work. और जो लोग काम कर रहे हैं उन्हें उनके काम का प्रॉपर पैसा मिले, उनके अधिकार मिले। अगर मान लो आठ घंटे का काम है तो ऐसा नहीं हो कि आपको चार घंटे का पैसा मिल रहा हो, आप आठ घंटे काम कर रहे हो आपको आठ घंटे के हिसाब से पैसा मिले, ठीक है। आपके अधिकार, आपको एक आदमी से कितना काम लिया जाना चाहिए वो भी आपका अधिकार ही है एक तरीके से कि भाई आपसे बिल्कुल बाउंडेड लेबर कितना काम ना करवाया जाए, कुछ गलत आपके साथ व्यवहार ना हो, सब चीज़ों को देखते हैं। Write the achievements of the UN. अब यूएन बना, यूएन ने बहुत कुछ अचीव किया, ये बहुत सफल रहा एक्चुअली। तो अचीवमेंट्स बताने हैं। अब हुआ क्या, द, मतलब एक तरीके से यूएन बनाने के बाद ये किस तरीके से सफल रहा वो बताना है। The UN has been very successful in maintaining peace in the world. तो यूएन जो है वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा दुनिया में पीस, शांति को मेंटेन रखने के लिए। दूसरी बात आ जाओ, it has been able to solve many international disputes. अब देखो उसके बाद आप जानते ही हो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कोई विश्व युद्ध नहीं हुआ, तो इसका मतलब जो भी लोगों के, जो देशों के बीच में डिस्प्यूट हुए भी होंगे उसको इसने मेंटेन रखा, एक तरीके से सॉल्व करी उनकी प्रॉब्लम्स को। तो it has been able to solve, solve करने के लिए मेंटेन रखा, झगड़ों को मेंटेन नहीं रखा, समझ लो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना मेंटेन रखा। बहुत सारे इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स को उसने सुधार दिया। It has prevented conflicts, prevent माने बचाना, कॉन्फ्लिक्ट्स माने झगड़े, मतभेद, ठीक है, from turning into major wars. तो क्या हुआ, अगर देशों के बीच में कुछ मतभेद हो भी गए हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो भी गए हैं, तो उसको टर्न इनटू वॉर होने से बचा लिया, प्रिवेंट कर लिया, प्रिवेंट माने बचा लिया कि भाई कहीं ऐसा ना हो कि भाई ये चीज़ बढ़ जाए और युद्ध में कन्वर्ट हो जाए, तो ऐसा नहीं उसने होने दिया। It make efforts to prevent misuse of destructive weapons. इसने एफर्ट किया प्रिवेंट यानी बचाने के लिए, मिसयूज ना हो डिस्ट्रक्टिव वेपन्स का। डिस्ट्रक्टिव वेपन्स कौन से होते हैं? वो हथियार जो कि मतलब एक तरीके से बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन फैला सकते हैं, बहुत परमाणु बम वगैरह, तो उन्होंने उनकी पूरी कोशिश रही कि कोई इसका मिसयूज़ ना करे, ठीक है, गलत प्रयोग ना करे। Write a short note on India's association with the UN. अब भारत का रोल समझो। India is very actively involve in all the activities of the UN. Bharat जो है वो पूरा एक्टिवली इन्वॉल्व रहता है इन जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है ना यूएन में, हम, हम जो है काफ़ी एक्टिवली उसमें पार्टिसिपेट करते हैं एक तरीके से, हमारे बंदे जाते ही रहते हैं वहाँ पर। India has given full support to the UN's peace keeping efforts. तो भारत ने जो है पूरा सपोर्ट दे रखा है यूएन को शांति बनाए रखने के लिए, जो भी वो एफर्ट लगाता है उसमें। नेक्स्ट है India peace keeping folk forces are surviving in different parts of the world.
तो हमारी जो पीस कीपिंग फोर्सेज हैं, एक तरीके से हमारी आर्मी समझ लो पीस कीपिंग वाली, ठीक है, वो वाली जो फोर्सेज होती हैं वो different parts of the world में है, रिस्टोर करने के लिए, शांति बनाए रखने के लिए। India has always actively participated in the relief operations में जितने भी रिलीफ ऑपरेशंस, रिलीफ ऑपरेशंस कौन से होते हैं, जैसे कि भी जो शांति बनाए रखने के लिए हो गए एक तरीके से, ठीक है, तो वो यूएन agencies of the operations of the UN agencies को तो हमेशा इंडिया जो है वो अपने बंदे देता है, अपने सपोर्ट देता है पूरा। तो India has always actively participated in the relief operations जो भी किसके द्वारा होते हैं, यूएन एजेंसीज के द्वारा होते हैं। व्हाट इज़ चार्टर, एक वर्ड आया था चार्टर, जिसका मतलब क्या होता है, अ रिटन डिस्क्रिप्शन, कि भाई एक पूरा लिखित में है, डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है पूरा लिखित में, of how an organisation is to be formed, कि किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन बनी है, and how it should function, और इसको कैसे कैसे फंक्शन करना है, इसको क्या करना है। अगर किसी देश को लग रहा है कि हाँ भाई उसको सही लग रही है इनकी सब बातें, तो वो भी चार्टर साइन कर सकता है और उसका मेंबर बन सकता है। व्हाट इज़ ह्यूमन राइट, अब ह्यूमन राइट क्या होता है, the basic right of every individual. हर एक को तो कुछ बेसिक राइट चाहिए ना, जिंदा रहना है तो स्वतंत्रता का अधिकार, बोलने का अधिकार, ठीक है, कुछ भी स्वतंत्रता और फिर समानता का अधिकार कि सब लोगों के साथ बराबर का व्यवहार हुआ, जैसे हमारे यहाँ देश में मिले हुए हैं, ठीक है, ऐसे बहुत सारे और भी राइट्स हैं। सो जो बेसिक राइट होते हैं इंसान को जिंदा रहने के लिए, ट्रीटेड फेयरली, माने उसे लोग अच्छे से ट्रीट करें सही ढंग से, उसको ही हम बोलते हैं human right. What is disarmament, अब ये डिसआर्मामेंट क्या होता है, द रिडक्शन माने कमी लाना और विड्रॉ कर लेना, बिल्कुल यूज़ ही मत करो ऑफ वेपन्स को एंड द मिलिट्री फोर्सेस, ठीक है, तो उसी को डिसआर्मामेंट कहते हैं। भाई एक तरीके से हथियारों का प्रयोग मत करो, ये लोग ये बोलते हैं, ठीक है। डिसआर्मामेंट जो है एक तरीके से यही चीज़ है कि भाई जितना कम हो सके वेपन्स को यूज़ करो और मिलिट्री फोर्सेस को यूज़ करो। मिलिट्री फोर्सेस का मतलब होता है अपनी रक्षा करना, ना कि दूसरे पर युद्ध कर लिए, दूसरे को ऊपर अटैक करना। तो हमारा मेन पर्पस क्या होना चाहिए कि भाई हम अपना, अगर हमने भी मान लो अपनी फोर्सेस रखी है तो हमारा पर्पस नहीं होना चाहिए कि भाई हमारे बॉर्डर जो है वो सेफ रहें, ठीक है, ये पर्पस नहीं होना चाहिए कि हम किसी दूसरे की ज़मीन हथिया लें। तो यहाँ पर तो खैर डिसआर्मामेंट की बात चल रही है, तो यहाँ पर तो यही है कि भाई जितना हो सके कम यूज़ करो वेपन्स को और मिलिट्री फोर्सेस को। आप आ जाओ जी फिलअप्स की तरफ, ठीक है, मैं इसी वीडियो में कवर कर देती हूँ सो दैट कंप्लीट चैप्टर के Notes एक ही वीडियो में आ जाएंगे। चलिए जी पहला देखते हैं, the second world war was caused, क्यों हुई थी, कॉज्ड लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन। अब यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर ये जो आपका कहना चाहिए पिक है ना, इसमें फिलअप ऐसे नहीं दिखाई दे रहा है, तो मैं आपको बताती जाऊँगी मैंने कहाँ कहाँ जो है वो बनाया है। जस्ट अ मिनट, डैश देखो पहला आएगा यहाँ पर, ये रहा, ये लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन पे पेन जो है मैंने तो ब्लैक ब्लू यूज़ किया है, बट इसके अंदर तो ऐसा लग रहा है पूरा ब्लैक ही यूज़ हुआ है। The large sorry the second world war was caused, क्या हुआ था जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई तो लार्ज स्केल पर डिस्ट्रक्शन हुआ, बहुत ज़्यादा तबाही मची, लोग मर गए, जॉब्स चली गई, घर बर्बाद हो गए, फैक्ट्रियाँ खत्म हो गई, मतलब बहुत बर्बादी हुई थी, तो बहुत बड़े स्केल पर डिस्ट्रक्शन हुआ था, तबाही हुई थी।
नेक्स्ट देखिए, the country prayed and hoped for, किस लिए था, यहाँ पर है इसके बना लेना इसको, world peace after the second world war. तो जितनी भी कंट्रीज थी उन्होंने प्रे की, अलग अलग देशों ने, और आशा रखी कि भाई पूरी दुनिया में क्या रहे, वर्ल्ड पीस रहे। किसके बाद, after the second world war. Next देखते हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो दिख रहा है for the formation of UN representatives, UN representative के फॉर्मेशन मतलब क्यों हुआ था, ठीक है, ऑफ कितनी कंट्रीज थी उसमें, 51 कंट्रीज थी। कहाँ मिली थी, सैन फ्रांसिस्को में। का, वो कहाँ पर है, यूएसए में। कब में हुआ था ये स्टार्ट, 24 अक्टूबर 1945 में। और क्या साइन किया गया था, चार्टर। तो पता चल रहा है ना ब्लैंक कहाँ कहाँ पर है। For the formation of UN representatives of कितने कंट्री में मिले थे, 51 कंट्रीज के। कहाँ मिले थे, सैन फ्रांसिस्को में। वो कहाँ पर है, यूएसए में। कब मिले थे, डेट क्या है, 24 अक्टूबर 1945। बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लो इसको तो क्वेश्चन, ठीक है, फिलअप। एंड साइन क्या किया था उन्होंने, चार्टर। अब dash is observed at the United Nations day every year. तो कौन सा डेट है ऑब्जर्व किया जाता है United Nations डे, 24 अक्टूबर। टुडे द ऑर्गेनाइजेशन हैज़ कितने मेंबर्स हैं, 193, ये फिलअप है यहाँ पर। The United Nation does not have, क्या नहीं है United Nations का मतलब ये नहीं है कि वो कोई फ्रेम करता है लॉज को, nor does it impose taxes, ना ये कोई देशों पर टैक्स लगा रहा है, ना कोई ये कानून जो है वो फ्रेम कर रहा है। फ्रेम करना मतलब बनाना, ठीक है, इसका काम तो शांति बनाए रखना है ना, कानून वानून थोड़ा ना बनाना है। UN is the platform where क्या होता है, क्या डिस्कस होते हैं, यूएन कैसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर क्या डिस्कस होते हैं, इश्यूज क्या होते हैं, डिस्कस होते हैं, और क्या निकाले जाते हैं, सॉल्यूशंस आर वर्कड आउट, ठीक है, सॉल्यूशंस पे काम होता है कि भाई ये एक ऐसी जगह है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर अगर देशों में कोई भी प्रॉब्लम है तो वो इश्यूज डिस्कस किए जाते हैं जिन पर वो प्रॉब्लम है, ठीक है, फिर उनके सॉल्यूशंस जो है उस पर वर्कआउट किया जाता है कि भाई कैसे इस प्रॉब्लम को ख़त्म किया जाए। नेक्स्ट देखिए, the organisation strives to make the world safe for the, किस किस के लिए, प्रेजेंट टाइम के लिए भी सेफ रखना चाहती है और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी सेफ रखना चाहती है। तो बिल्कुल इसका ऑब्जेक्टिव ये भी है, हमेशा सेफ रहे भाई पूरी दुनिया। There are dash main organs of the UN, आ सकता है दैट इज 6। कितने मेन ऑर्गन हमने पढ़े थे, 6। Next, the general assembly is like the dash of our country. तो किससे जनरल असेंबली को जो है हमारे कंपेयर किया गया है, वो हमारी पार्लियामेंट से किया गया उसकी जनरल असेंबली को, क्योंकि हमारे पार्लियामेंट में भी कानून अगर बनता है या कोई बात मानी जाती है तो उसमें वोटिंग होती है, यहाँ पे भी वोटिंग होती है, हर एक का एक एक वोट होता है। सिक्योरिटी काउंसिल हैज़ कितने मेंबर्स, 15 मेंबर्स, तो ध्यान रखना यहाँ पर फिलअप है। The UN has created a network of agencies. देखो यूएन ने क्या किया, बहुत सारे अलग अलग एजेंसीज बनाई, अलग अलग एजेंसीज अलग अलग टाइप का काम करती हैं, ठीक है, ग्रुप ऑफ पीपल समझ लो आप, हेल्प करती हैं पुअर लोगों को, सिख लोगों को, ये एजेंसीज इलिटरी इलिटरेट मतलब अनपढ़ लोगों को। इस तरह से यूएन ने पूरी दुनिया में भाई गरीबी मिटाने के लिए, बीमारियां मिटाने के लिए, पढ़ाई ना अनपढ़ नहीं रहे लोग, उस सब के लिए क्या किया, क्रिएट किया एक नेटवर्क ऑफ एजेंसीज, माने बहुत सारी एजेंसीज बनाई। The agencies of the UN look after करती हैं इश्यूज सच एज, क्या क्या देखती हैं वही, कौन कौन सी जो प्रॉब्लम्स हैं, कौन कौन से इश्यूज पे काम करती हैं, ह्यूमन राइट्स के, इक्वालिटी टू वीमेन, सब लोग वीमेन को इक्वल समझें, एंड रेगुलेशन ऑफ ट्रेड, भाई व्यापार सब देशों के बीच में प्रॉपर बना रहे।
ये सब यूएन जो एजेंसीज हैं वो सब इन सब चीज़ों को भी देखभाल करती हैं, भाई सब सही से चल रहा हो। The work of these agencies is coordinate करना by the Economic and Social Council. जब work the work of these agencies is coordinated by, sorry, इन एजेंसीज का काम कौन कोऑर्डिनेट करता है कि भाई ये एजेंसीज जितनी भी यूएन ने बनाई है ना लोगों की हेल्प करने के लिए, सिक पीपल की हेल्प करने के लिए, एजुकेशन के लिए, तो वो सही से काम कर रही है नहीं कर रही हैं, ये कौन देखता है? इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, ये वाला जो ऑर्गन है ये एजेंसीज को देखता है ऐसे। The trusteeship council is no longer functional. तो ये क्वेश्चन आ सकता है भाई कौन सा काउंसिल, काउंसिल है जो अभी फंक्शनल नहीं है, तो ट्रस्टीशिप काउंसिल अब फंक्शनल नहीं है। The international court of justice, ठीक है, आई सी टी इज़ अ, यहाँ पर है कौन सा होता है हमारा प्रिंसिपल जुडिकल ऑर्गन, तो वही हमारा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है, प्रिंसिपल जुडिकल ऑर्गन है ये हमारे यूएन का, यहाँ पर जजमेंट रहता है एक तरीके से। आई सी जे हैज़ कितने जजेस? 15 जजेस, ये भी पूछा जा सकता है। द जजेस ऑफ I C J are elected, चुने जाते हैं फॉर द टर्म ऑफ काफ़ी टाइम के लिए, भाई 9 ईयर्स के लिए चुने जाते हैं ये, 9 साल के लिए इसके जजेस। The agencies of the UN work करती हैं ऑन कॉमन वर्ल्ड प्रॉब्लम पे, जो भी संसार में कॉमन वर्ल्ड प्रॉब्लम है ये एजेंसीज जितनी भी हमारी ये बनाई गई हैं ये काम करती हैं उस पर प्रॉब्लम्स पे। Most of the agencies of UN work करती हैं through the economic and social council के द्वारा। अभी हमने पढ़ा था भाई इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल ये वाला जो ऑर्गन है ये एजेंसीज के काम को चेक करता है। The dash has been very successful in maintaining peace world में, तो यूएन United Nations जो है वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा भाई, कोई और युद्ध ही नहीं हुआ उसके बाद। नेक्स्ट आ जाओ भाई, the UN has been able to solve many, क्या चीज़ क्या सॉल्व कर पाया यूएन? इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स, ठीक है, तो इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स जो हैं वो झगड़े जो हैं उन्हें सॉल्व करने में सक्षम रहा। The UN also prevented, prevent किया उसने, रोका कॉन्फ्लिक्ट्स यानी झगड़ों को, मतभेदों को, for turning into major war, किस चीज़ के लिए रोका कि वो मेजर वॉर में टर्न ना हो पाएँ। The first all women peace keeping force of the UN made up of कितने इंडियन उसमें वो पुलिस वुमेन है? 105, ठीक है। The first all women peace keeping force of the UN made up of one thousand, sorry, one thousand, sorry, one hundred and five Indian police women, ठीक है, इतनी ही है। नेक्स्ट आ जाइए, the main objective of UN is to maintain world peace. Main objective क्या है यूएन का? कि भाई पूरे संसार में क्या रहे, शांति रहे, सब मतलब एक दूसरे से कोई लड़े नहीं, झगड़े नहीं, ठीक है, तो ये भी है इसमें। नेक्स्ट चीज़ पे आ जाते हैं। अब ये तो हो गया फिनिश। और एक और चीज़ बता देती हूँ आप लोगों को कि अगर आप लोगों ने, अ, जो है यहाँ पर एक आपका पेज नंबर 132 पे दे रखा है यूएन सेक्रेटरीट्स जनरल की लिस्ट, तो वो ज़रूर कर लेना, ठीक है। और 30 मिनट्स में मेरा टारगेट था कि आप लोगों का पूरा Notes में करा दूँ, जिससे आधा आधा घंटे के रिवीजन आप मल्टीपल टाइम लो, आपका फिनिश हो जाए। और यहाँ टारगेट मेरा होता है पूरा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then love you all, bye bye. Plus share ज़रूर करना, जितना हो सकता है शेयर करना, कमेंट बॉक्स में बताना कैसा लगा वीडियो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।